जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक 5.1 चैनल का सेटअप जो कि एक पूरी फुलफिल करता है आपकी नीड को। अगर आप एक इंप्रेसिव थ्री डी साउंड या फिर डॉल्बी डिजिटल साउंड अपने घर पर देखना चाहते हैं, जैसा कि हम सिनेमा हॉल्स में देखते हैं, तो ऐसी क्वालिटी के लिए अगर आपको सिस्टम चाहिए तो ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी चॉइस है। मैं बहुत से कस्टमर्स को ये दे भी चुका हूँ और बहुत से कस्टमर्स के यहाँ पर इंस्टॉल भी कर चुका हूँ। अभी तक मुझे कहीं से भी कोई भी बैड रिव्यू नहीं मिला है इसका। रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे ही मिले हैं जहाँ से भी मिले हैं। तो, तो इसीलिए इसकी जो वीडियो है वो मैं अब बना रहा हूँ जब मैं खुद भी सेटिस्फाइड हो गया कि हाँ जो क्लाइंट्स हैं उनके रिव्यू अच्छे आ रहे हैं, तो ये चीज़ अब इसके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए मुझे, तो इसलिए अभी कर रहा हूँ। तो चलिए फिलहाल यहाँ पर टाइम को हम ख़राब ना करते हुए आगे बढ़ेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें ऑडियो गुरुजी चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं ऑडियो गुरुजी, और ऑडियो गुरुजी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस पैकेज के अंदर मैंने इंक्लूड किया है डेनन का 250 BT AVR, जो कि एक 5.1 चैनल ब्लूटूथ AVR है। इसी के साथ में मैंने जो स्पीकर्स हैं वो लिए हैं Polk Audio के ब्लैक स्टोन TL1600। तो यहाँ पर इसका जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही बढ़िया मिलता है। तो आज इनकी करेंगे हम अनबॉक्सिंग एंड इसका रिव्यू करेंगे और इसकी स्पेसिफिकेशन जो है वो भी मैं आपको बताऊंगा और इसकी जो लुक है वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। साथ ही साथ में हम इसका डेमो भी चेक करेंगे कि हाँ कैसी क्वालिटी हमें इसमें मिलती है। तो चलिए पहले हम करेंगे इनको अनबॉक्स जल्दी से और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स ये है वो पैकेज, ये जो है डेनन का 250 BT AVR है और यहाँ आपको जो नीचे दिख रहे हैं ये है हमारे Polk Audio के black stone TL1600 speakers का पैकेज। इसी के साथ हमें पांच स्पीकर मिलते हैं और एक सब वूफर मिलता है। देखिए डेनन की जो वीडियो है वो पहले बन चुकी है, तो अगर आप इसकी स्पेसिफिकेशन, इसकी अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में इसका आपको लिंक नजर आ रहा होगा, तो आप वहां पर क्लिक करके इसकी वीडियो भी देख सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर मैं इसकी पूरी जानकारी के बारे में बात नहीं करूंगा, सिर्फ इसकी मोटी मोटी जो सी मेन जो सी इंट्रोडक्शन है वही आपको दे देता हूं। बाकी की जो सी बातें हैं वो आप इसकी वीडियो में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स ये डेनन कंपनी का AVR है जिसका मॉडल नंबर X250BT है। ये एक पांच चैनल का एम्पलीफायर है, यानी कि 5.1 चैनल एम्पलीफायर है, जिसमें हमें 4K support भी मिल जाता है और साथ ही साथ हमें इसमें ब्लूटूथ भी मिलता है। इसी के साथ साथ हमें इसमें हीओस का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप हीओस स्पीकर्स को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप इस पर वो भी कर सकते हैं। सेकेंडली HDMI की अगर बात करते हैं तो इसमें हमें पांच इन मिल जाते हैं, यानी कि five in and one out हमें इसमें मिलता है। HDMI की सपोर्ट की बात करो तो CEC, 3D, ARC, 4K, Dolby Vision ये सभी को सपोर्ट करता है। एम्पलीफिकेशन की अगर बात करते हैं तो 70 वाट्स एट 8 ओम्स पर ये आपको पावर प्रोवाइड करता है पर चैनल। मैक्सिमम पावर की अगर बात करें तो ये 130 वाट यानी कि 130 वाट मैक्सिमम आउटपुट आपको देता है। तो फ्रेंड्स मोटी मोटी जो सी इसकी स्पेसिफिकेशन है वो मैंने आपको बता दी है। अभी इसको हटाते हैं और अनबॉक्स करते हैं स्पीकर्स को।
तो चलिए फ्रेंड्स कर लेते हैं इसे फटाफट से अनबॉक्स। पहले या मैंने अपना शस्त्र ले लिया है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं कि स्पीकर्स के लिए अलग ही एक बॉक्स दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ऊपर भी जो है इसके ये कपड़े का कवर किया गया है इसे। नॉर्मली जो है वो एक पॉलीथीन के थ्रू ही इसको कवर किया गया आता है वैसे ज़्यादातर स्पीकर्स में, बट ये जो है ये कपड़े में किया गया है इस। तो चलिए एक एक करके बात करते हैं इस सिस्टम के बारे में। तो फ्रेंड्स बॉक्स में हमें मिलता है ये एक चाय पत्ती का पैकेट और एक ही हमें कैटलॉग मिलती है और साथ में इसका वारंटी कार्ड है एंड इसकी इंस्ट्रक्शंस गाइड है। तो आप पढ़ना चाहो इसे बाद में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर एक मिलती है हमें पावर कोड सब वूफर के लिए। इसके अलावा हमें बॉक्स के अंदर और कोई एसेसरीज में तो कुछ भी नहीं मिलता है। साथ में हमें मिलते हैं इसमें से पांच स्पीकर, जो कि चार सैटेलाइट स्पीकर्स हैं, एक जो है वो हमारा सेंटर स्पीकर है और एक एट इंचज़ का सब वूफर। तो चलिए एक एक करके अभी बात करते हैं। तो पहले बात करते हैं हम स्पीकर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये है इसका सेंटर स्पीकर। अगर फिनिशिंग की बात करते हैं तो फिनिशिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनाई गई है। इसकी शाइनिंग के अंदर आप देख सकते हैं बाइंडिंग पोस्ट दिए गए हैं, फाइव वे बाइंडिंग पोस्ट हैं। साथ में हमें पीछे की तरफ वेंट दिया गया है जो कि हवा निकालने के लिए। और अगर आप इसे माउंट करना चाहते हैं कहीं पर भी अपने टीवी के आपके जो जहां पर भी आपकी एलईडी लगी है या एलसीडी लगी हुई है उसके नीचे अगर आप दीवार पर इसे टांगना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप एक हाइट पर इसे लगा रहे हैं या कुछ भी इस तरीके से करते हैं तो अगर आप माउंटिंग ब्रैकेट का यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। आगे की तरफ हमें ब्लैक कलर में ही जाली दी गई है। जाली जो सी है कपड़े की है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग में है और काफ़ी ज़्यादा गूढ़ी है, मतलब कि आर पार नज़र नहीं आता है इसमें हमें। तो लुक के मामले में तो बहुत बढ़िया चीज़ ये है। अभी इसकी नेट निकाल लेते हैं, फिर देखते हैं अंदर से क्या है इसमें। तो फ्रेंड्स ये ग्रिल है इसकी जो सी मैंने हटा दी है, प्लास्टिक की ग्रिल है ये। अभी बात करते हैं इसके डिज़ाइन की या लुक की, तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया अच्छी लुक इसकी दी गई है। बीच में हमें एक ट्विटर दिया गया है जो कि एक डाउन ट्विटर है। साथ में हमें दो मिड बास ड्राइवर दिए गए हैं यहाँ पर। और फ्रेंड्स इसी तरह से हमें हर एक स्पीकर के अंदर एक 2.5 इंचेस का ड्राइवर मिलता है और 1.5 इंचेस का ट्विटर मिलता है। सेंटर स्पीकर में डबल दिए गए हैं ड्राइवर्स, बट सैटेलाइट जो है उसमें हमें सिंगल ड्राइवर मिलता है। तो फ्रेंड्स एक नज़र सैटेलाइट स्पीकर्स पर भी मार लेते हैं, तो यहाँ पर भी आप इसकी लुक देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी लुक बनाई गई है। छोटा सा साइज़ है इसका, साइज़ भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट परफॉर्मेंस की बात करें तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस ये हमें मिल जाती है। एज इट इज़ डिज़ाइन जैसा सेंटर में दिया गया था उसी तरीके से इसको भी डिज़ाइन किया गया है। बॉडी की बात करते हैं तो सेम एज इट इज़ वही हमें पियानो फिनिश के अंदर इसकी बॉडी मिलती है।
यहाँ पर हमें इसे दीवार पर लगाने का ऑप्शन भी मिल जाता है। नीचे की तरफ हमें एयरपोर्ट दिया गया है, यानी कि वेंट हॉल दिया गया है। यहाँ पर भी हमें बाइंडिंग पोस्ट दिए गए हैं जो कि 5 वे बाइंडिंग पोस्ट हैं। आगे की तरफ Polk Audio का टैग लगा हुआ है। यहाँ पर अगर आप इसके नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पर हमें नीचे पैड भी दिए गए हैं। अगर आप इसे किसी सरफेस पे रख रहे हैं तो ये जब चले तो एक जो वाइब्रेट होता है, जब हमारा स्पीकर चलता है तो वो अपनी जगह से हिलना शुरू हो जाता है। तो उसे रोकने के लिए यहाँ पर रबर के फीट दिए गए हैं जो कि सरफेस के साथ मोस्टली चिपक से जाते हैं, तो स्पीकर जो है वो आगे पीछे नहीं होता है। इसी के नीचे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर सीरियल नंबर दिया गया है एंड Polk Audio का नाम दिया गया है और इसका मॉडल नंबर दिया गया है। तो एक बार इसकी ग्रिल को भी उतार कर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एज इट इज़ वही लुक आपको मिलती है। यहाँ पर एक और अच्छी बात मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि मुझे तो काफ़ी अच्छी लगती है। मोस्टली क्या होता है फ्रेंड्स, हमारे घर में बच्चे हैं या कोई साफ़ करते हुए हमसे भी कभी-कभी ये जो डस्ट कैप होती है वो अंदर की तरफ दब जाती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा बुरी लगती है। बट इसमें अच्छे तरीके से इसे दिया गया कि अगर हम इसको अंदर ये चले भी जाती है इनकेस तो ये ऑटोमेटिकली बाहर निकल आएगी। आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा और क्लोज दे आता हूँ, ये देखिए ये अपने आप जो सा है बाहर आ जाएगी। इसी तरीके से पांचों स्पीकर्स की जो डस्ट कैप है वो इसी तरीके से हमें यहाँ दी गई है, जो कि मुझे तो काफ़ी अच्छी लगती है। फ्रेंड्स अगर बात करते हैं इनके फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्ड की तो 120 हर्ट्ज से लेकर 22 किलो हर्ट्ज तक ये सपोर्ट करते हैं। इंपीडेंस की बात करें तो 8 ओम्स के ये स्पीकर हैं। आप किसी भी और भी एम्पलीफायर पर इसे लगाना चाहें तो वो आप लगा सकते हैं, क्योंकि 99.9% जो से AVR या फिर जो से एम्पलीफायर हैं वो 8 ओम्स को सपोर्ट करते हैं। अभी अगर बात करते हैं एम्पलीफिकेशन की तो इसके लिए हमें मिनिमम 10 वाट का एम्पलीफायर चाहिए होगा और मैक्सिमम में जाते हैं तो 100 वाट का हमें इसमें एम्प चाहिए होगा। और फ्रेंड्स अगर बात करते हैं इसकी नॉमिनल पावर आउट की तो ये 50 वाट्स हमें इसमें नॉमिनल दिया गया है। और फ्रेंड इसका जो ड्राइवर है यहाँ पर, यहाँ पर Polk Audio ने अपनी एक टेक्नोलॉजी जो सी है उसे पेटेंट करवाया हुआ है। जो इसकी मोटर का स्ट्रक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा यूज दिया जाता है, जिसकी वजह से ड्राइवर इजीली और परफेक्टली मूव करता है और स्मूथली मूव करता है, जिससे कि हमारा जो सा लिसनिंग एक्सपीरियंस होता है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। और फ्रेंड्स अगर बात करते हैं सबवूफर की तो आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छी बनाई गई है। जो एज हैं इसके वो भी राउंड कर दिए गए हैं, जिससे कि इसकी जो लुक है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ में हमें आगे की तरफ ही Polk Audio का टैग मिलता है। तो नीचे की तरफ फ्रेंड्स हमें 4 फिट मिल जाते हैं इसे स्टैंड होने के लिए। उनके नीचे भी एज इट इज़ वैसी ही रबड़ लगाई गई है कि ये जब चले तो ये अपने सरफेस पे टिका रहे। यहाँ पे हमें वेंट हॉल मिल जाता है और ये हमारा 8 इंचेस का ड्राइवर हमें यहाँ पर मिलता है। इसकी डस्ट कैप की बात करें तो ये पेपर कोन में ही हमें दी गई है। और अगर बात करते हैं इसके कोन की तो यहाँ पर हमें पेपर कोन का ही यूज़ मिलता है, बट उसके ऊपर एक काफ़ी बारीक सी कोटिंग की गई है। सराउंड की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें रबर सराउंड नहीं दिया गया है, यहाँ पर हमें फोम सराउंड मिलता है। बट तो फ्रेंड्स ये है इसकी बैक साइड, यहाँ पर इसका मॉडल नंबर दिया गया है TL-1600। यहाँ पर हमें हाई पास के लिए भी ऑप्शन मिल जाता है, स्पीकर लेवल इन है और स्पीकर लेवल आउट है। अगर आप इसे स्टीरियो एम्पलीफायर के साथ भी कनेक्ट करना चाहें तो आप इसे स्टीरियो एम्प पर कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी की बात रहती है AVRs की, तो AVRs के लिए हमें यहाँ पर लाइन इन का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे की तरफ हमें फेस कंट्रोल मिलता है जो कि हमेशा ज़ीरो से लेके 180 तक होता है। इसी के नीचे हमें ऑटो पावर ऑफ ऑन का ऑप्शन मिल जाता है कि ये अपने आप जब इसे सिग्नल मिलेगा तो ये ऑन हो जाएगा, अगर इसे सिग्नल नहीं मिल रहा होगा तो ये ऑटोमेटिकली स्टैंड बाय मोड पर चला जाएगा। इसी के नीचे हमें मिल जाता है लो पास फिल्टर जो कि 80 हर्ट्ज से लेकर यानी कि 80 हर्ट्ज से लेकर 160 हर्ट्ज तक कंट्रोलेबल है, आप इसे इसमें कंट्रोल कर सकते हो। साथ ही साथ हमें यहाँ पर एक फ्यूज़ दिया गया है, एक हमें पावर कॉर्ड लगाने के लिए स्लॉट दिया गया है। पावर कॉर्ड जो सी है वो इसी के साथ में आती है। यहाँ पर हमें एक एलईडी दी गई है जो कि इंडिकेशन एलईडी है। तो फ्रेंड्स अगर बात करते हैं इसके सबवूफर की स्पेसिफिकेशन की, तो इसके अंदर हमें एक लॉन्ग थ्रो 8 इंच का ड्राइवर दिया गया है जो कि डाउन फायरिंग के अंदर है। जो इसका पोर्ट है यानी कि जो इसका वेंट हॉल है वो भी हमें नीचे की तरफ ही दिया गया है। जो साइज़ है वो तकरीबन 3 इंच के आसपास का है। अगर बात करते हैं इसके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्ड की, तो ये मिनिमम 40 हर्ट्ज तक डाउन जाता है और मैक्सिमम जो है वो 180 हर्ट्ज तक अप जाता है। और अगर बात करते हैं कट ऑफ फ्रीक्वेंसी की, तो 80 हर्ट्ज से लेकर 180 हर्ट्ज तक हमें इसमें कट ऑफ फ्रीक्वेंसी मिल जाती है जो कि हम अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर बात करें इसकी एम्पलीफिकेशन की, तो इसके अंदर हमें एक वाट्स का एम्पलीफायर दिया गया है जो कि एक क्लास डी एम्पलीफायर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इसकी स्पेसिफिकेशन भी हो गई है। तो अभी असली बात जो सी आ जाती है इसकी परफॉर्मेंस के बारे में, तो इसमें एक वीडियो क्लिप मैं आपको दिखा देता हूँ, बट वीडियो के अंदर देखिए कभी भी ये पता नहीं लग पाएगा कि एक सराउंड साउंड होम थिएटर जो है वो किस हिसाब से इफेक्ट दे रहा है, क्योंकि वहाँ पर जो सा आउटपुट है वो आपको 2 चैनल में ही मिलता है, तो इसलिए पता नहीं लग पाता है, बट फिर भी एक अंदाज़ा लगाने के लिए हम ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए एक डेमो देख लीजिए इसका, उसके बाद में मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए अनबॉक्सिंग भी हो गई है, स्पेसिफिकेशन भी हो गई है, यहाँ पर आपने डेमो भी देख लिया है इसका। तो फ्रेंड्स इसके बारे में आपका क्या ख्याल है ये बताना आपको कंपलसरी है, आपको बताना ही पड़ेगा। ये कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताइएगा इस सेटअप के बारे में, अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो वो भी बताइएगा, या फिर आप कौन सा सेटअप यूज़ कर रहे हैं ये तो ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स अगर यहाँ बात करते हैं इनके प्राइस के बारे में, तो Polk Audio के जो ये वाले स्पीकर्स हैं इनका जो एमआरपी है वो है 40,000 और डेनन की 250 BT AVR का जो एमआरपी है वो है 35,900, यानी कि तकरीबन 36,000 ही हम इसे लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर अगर मैं अपने टेस्ट के हिसाब से बात करता हूँ तो जो ये पैकेज है इस प्राइस रेंज के आसपास के जो से और पैकेजेस भी हमें मिलते हैं तो उनसे काफ़ी ज़्यादा ये बेटर निकला है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर यही था, अभी के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगा, फिर से मिलूंगा आपसे किसी नई वीडियो के अंदर। और जाते जाते आपसे सिर्फ यही कहूँगा कि आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे और कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पर आप अपने सवालों के जवाब पा सकते हैं। और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलता हूं मैं आपसे दोबारा किसी और वीडियो के अंदर। अभी के लिए फ्रेंड्स आपसे इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद फ्रेंड।